नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Agneepath योजना के लिए इस साल की आयु सीमा तेईस साल की गई। केंद्र सरकार ने गुरुवार की रात एक बड़ा फैसला लेते हुए Agneepath योजना के तहत अग्निवीरों की भर्ती की अधिकतम उम्र सीमा बढ़ाकर तेईस वर्ष की गई। इस योजना के तहत भर्ती की न्यूनतम आयु साढ़े सत्रह वर्ष और अधिकतम आयु इक्कीस वर्ष है, लेकिन इस साल के लिए अधिकतम उम्र की सीमा में दो वर्ष की छूट दी गई है। योजना को लेकर बढ़ते विरोध के बीच सरकार ने इससे जुड़े तथ्यों को भी स्पष्ट किया है। योजना को लेकर फैलाए जा रहे भ्रम और आलोचनाओं को खारिज करते हुए सरकार ने कहा है कि इस योजना से न तो सेना की रेजिमेंट व्यवस्था में किसी तरह का बदलाव होने जा रहा है और न ही सेना की क्षमता पर ही कोई प्रतिकूल प्रभाव पड़ने वाला है। यह योजना सेना के साथ ही युवाओं के लिए बहुत लाभकारी साबित होगी, क्योंकि चार साल की सेवा के बाद मिले आर्थिक पैकेज से युवाओं के सामने अपने भविष्य को संवारने के कई विकल्प होंगे। Jharkhand में शुक्रवार से लगातार तीन दिन भारी बारिश की संभावना है। इस दौरान तेज हवा भी चलेंगी। मौसम विभाग की माने तो बंगाल में गुरुवार की रात एक मानसून के पहुंचने की उम्मीद है। इसके बाद संताल परगना और बिहार के रास्ते मानसून के Jharkhand में प्रवेश करने की संभावना है। मौसम केंद्र रांची के अनुसार 17 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग, धनबाद, गिरिडीह, देवघर, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज में कहीं कहीं भारी बारिश की भी चेतावनी जारी की गई है। वहीं कहीं कहीं गर्जन वज्रपात की संभावना भी जताई है। 18 जून को राज्य के उत्तरी भाग तथा 19 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं भारी बारिश संभावना जताई है। टेक्निकल ग्रेजुएट्स नियुक्ति परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा होना शुरू हो गया है। इच्छुक और योग्यता रखने वाले उम्मीदवार 13 जुलाई की मध्य रात्रि तक आवेदन जमा कर सकेंगे। 16 जुलाई की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा। वहीं फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए उन्नीस जुलाई की मध्य रात्रि तक वेबसाइट पर लिंक उपलब्ध रहेगा। रांची पटना जनशताब्दी के टाइम में बदलाव। सेना भर्ती को लेकर Agneepath योजना को लेकर बिहार के कई जगहों पर विरोध प्रदर्शन का दौर तेज है। इसको लेकर रेलवे प्रशासन ने कई ट्रेनों को रद्द किया है। दूसरी ओर Jharkhand में भी कई जगहों पर विरोध हुआ, लेकिन ट्रेनों के परिचालन पर इसका असर नहीं देखा गया। रेलवे प्रशासन ने रांची पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन के प्रस्थान समय में बदलाव किया है। वहीं कई ट्रेनों को नॉन इंटरलॉकिंग कार्य की वजह से रद्द करने की बात कही गई है।
अलर्ट मोड में पुलिस जवानों ने किया मॉक ड्रिल। रांची हिंसा मामले के बाद राजधानी रांची के पुलिस अलर्ट मोड में है। संवेदनशील समेत अन्य क्षेत्र में विशेष चौकसी बरती जा रही है। गत 10 जून को हुई घटना की पुनरावृत्ति न हो, इसको लेकर पुलिस अधिकारी जवानों को निर्देश दे रहे हैं। इस दौरान जवानों ने मॉक ड्रिल किया। इतना ही नहीं, अन्य जिलों से वज्र वाहन को रांची बुलाया गया है। बता दें, शुक्रवार को रांची हिंसा मामले का एक सप्ताह पूरा होगा। पिछली शुक्रवार को राजधानी रांची के मेन रोड में हंगामा, पथराव और फायरिंग के बाद स्थिति तनावपूर्ण हो गई थी। रांची में गैस कनेक्शन लेना होगा महँगा। नया गैस कनेक्शन लेना अब महँगा पड़ेगा क्योंकि सिक्योरिटी डिपॉजिट की राशि में वृद्धि कर दी गई है। अब ग्राहकों को 14 किलो घरेलू सिलेंडर के कनेक्शन के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट के रूप में चौदह सौ पचास रुपये की जगह बाईस सौ रुपये देना होगा। इस प्रकार अब सात सौ पचास रुपये अधिक लगेंगे। वहीं दो सिलेंडर के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट चौवालीस सौ रुपये देने होंगे। नई दर गुरुवार से ही लागू होगी। रांची में आर्मी बहाली ऑफिस के सामने युवक जमा। राजधानी रांची के मेन रोड रेलवे ओवरब्रिज के नज़दीक स्थित आर्मी बहाली कार्यालय के समीप सैकड़ों की संख्या में युवा मौजूद हैं। ये युवा आर्मी में नियुक्ति की नई नियमावली से नाखुश हैं। सभी युवा इस नई नियमावली के विरोध में जमा हैं और नारेबाजी कर रहे हैं। सैकड़ों की संख्या में शामिल युवा Jharkhand के विभिन्न जिले से आए हुए हैं। आर्मी बहाली ऑफिस के सामने बैनर के साथ प्रदर्शन करते हुए नई नियुक्ति नियमावली का विरोध कर रहे हैं। प्लस टू विद्यालयों के लिए अट्ठाईस सौ पचपन शिक्षकों की सीधी नियुक्ति होगी। राज्य के प्लस टू स्कूलों में शिक्षकों के कुल इकतीस सौ बीस पदों पर नियुक्ति होगी। इनमें अट्ठाईस सौ पचपन पदों पर सीधी और दो सौ पैंसठ पदों पर हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति होगी। कार्मिक विभाग द्वारा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को अधियाचना भेजी गई है। राज्य के प्लस टू स्कूलों में अब तक की सबसे बड़ी नियुक्ति होगी। इससे पूर्व कभी भी राज्य में प्लस टू स्कूलों में इतने पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं की गई थी। पत्र में कहा गया है कि नियुक्ति के लिए अधियाचना पद जेएसएससी के किसी परीक्षा संचालन नियमावली से आच्छादित नहीं है। छह माह से राशन नहीं उठा रहे दो लाख पचासी हजार लाभुक। राज्य में पिछले छह माह से दो लाख पचासी हजार तीन सौ तीस लाभुक राशन नहीं उठा रहे हैं। खाद्य आपूर्ति विभाग के आदेश के बाद ऐसे लाभुकों को चिन्हित किया गया है। विभाग ने इन लाभुकों का भौतिक सत्यापन कराने का निर्देश दिया है। यह पता लगाया जा रहा है कि लाभुक कार्ड बनवाने के बाद किस वजह से अनाज का उठाव नहीं कर रहे। इसे लेकर फिजिकल जांच की प्रक्रिया शुरू हुई है। जांच के दौरान यदि कोई संपन्न व्यक्ति राशन कार्डधारी पाए गए तो उन्हें कार्ड सरेंडर कराने को कहा जाएगा और नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी।
कक्षा आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं रिजल्ट का नहीं करना होगा इंतजार। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस वर्ष कक्षा आठवीं की बोर्ड परीक्षा के रिजल्ट के पूर्व ही कक्षा नौवीं में नामांकन की प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी की है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि शैक्षणिक सत्र एक जुलाई से शुरू होना है, लेकिन कक्षा आठवीं बोर्ड का रिजल्ट पंद्रह अगस्त तक जारी होने की संभावना है। परीक्षा प्रक्रिया जुलाई के अंतिम सप्ताह तक चलेगी। फिलहाल कक्षा आठवीं के लगभग अस्सी फीसदी से अधिक विद्यार्थी मध्य विद्यालय में नामांकित हैं। टाटा स्टील में लीडरशिप डेवलपमेंट ट्रेनिंग प्रगति की शुरुआत। टाटा स्टील सुपरवाइजरों और कर्मचारियों के उत्थान के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम प्रगति की शुरुआत करने जा रही है। कंपनी की लर्निंग एंड डेवलपमेंट विभाग की ओर Pragati frontline leadership development programme के लिए सुपरवाइजर और कर्मचारियों के लिए विज्ञापन निकाला गया है। इच्छुक कर्मचारी 20 जून 2022 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। खूंटी में नक्सली पीएलएफआई का एरिया कमांडर गजरा गिरफ्तार। खूंटी के मुरहू थाना क्षेत्र स्थित तिरला कोट्टा मोड़ के पास काडे पीढ़ी जंगल में नक्सली संगठन पीएलएफआई के एरिया कमांडर गजरा कंडीर उर्फ कुंडिया कंडीर को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से आठ एमएम की दो गोली, पीएलएफआई का पर्चा और चंदा रसीद बरामद किया है। इस बात की जानकारी तोरपा एसडीपीओ ओम प्रकाश तिवारी ने पत्रकारों को दिया। आज जुमा है, रांची में आधी रात के बाद दहशत। रांची पुलिस हाई अलर्ट पर है। शुक्रवार को जुमे की नमाज को देखते हुए पूरे शहर में पाँच हजार जवानों को तैनात किया गया है। इसमें शहीद चौक से लेकर सुजाता चौक तक तीन हजार जवानों को तैनात किया गया है। बाकी जवानों को अलग अलग इलाकों में तैनात कर दिया गया है। पुलिस ने पचहत्तर संवेदनशील जगहों को चिन्हित कर बैरिकेडिंग लगाई है। मंदिर की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। किसी को भी धार्मिक स्थल के समीप एकजुट होने की इजाज़त नहीं दी गई है। मंत्री जगरनाथ ने अफसरों को हड़काया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने विभागीय पदाधिकारियों से कहा है कि वे क्षेत्र में निकले, उनके सिर्फ कार्यालय में बैठकर काम करने से शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार नहीं होगा। गुरुवार को अपने आवास पर विभागीय पदाधिकारियों के साथ बैठक में मंत्री ने शिक्षकों के पद सृजन से लेकर शिक्षकों की नियुक्ति और प्रोन्नति की वर्तमान स्थिति की जानकारी ली। साथ ही इससे तेजी लाने के निर्देश भी दिए हैं। Jharkhand में चोरी हो गए तालाब और गायब हो गए कुएँ। वर्षा रूपी अमृत जल को सहेजने के लिए पूरे राज्य में अमृत सरोवर बनाए जा रहे हैं। भारत सरकार की इस महत्वाकांक्षी योजना पर गंभीरता से अमल करते हुए राज्य सरकार ने सभी जिलों के लिए औसतन पचहत्तर तालाबों के निर्माण या जीर्णोद्धार का लक्ष्य तय कर इस दिशा में काम भी शुरुआत कर दिया है।
परिणाम की अवधि भी तय कर दी गई है, लेकिन बात तालाबों के निर्माण की चली तो निगाहें राज्य के मौजूदा तालाबों की ओर घूमना स्वाभाविक है। बता दें, तालाबों को टटोलते तो कुएं की हकीकत भी सामने आ ही जाएगी। स्पष्टता दिखेगा कि हजारों तालाबों और कुओं का वजूद खत्म हो गया है। शहरी क्षेत्रों में तालाब और कुएं विकास की भेंट चढ़ने हैं तो ग्रामीण क्षेत्र में स्वार्थ की बड़े पैमाने पर तालाब चोरी हुई है और कुएं गायब हुए हैं। धन्यवाद।